हे गाइस, तो है ना इस तरह कुछ हमारे स्कूल में एनुअल फंक्शन था तो मैं गई थी, थोड़ा ज़्यादा नहीं हो गया, नहीं ठीक था, होना भी चाहिए। और ये फेक नेल्स लगा के देखो, ये मैंने सिर्फ स्टिकर से लगाए हैं, अगर ग्लू से लगाती तो और भी ज़्यादा मजबूत होते। तो काम कुछ करना पड़ा नहीं, बस बच्चों के गाना आगे पीछे करना, बच्चों को तैयार करना और उनको रेडी करना, बुलाना डांस करने के लिए, ज़्यादा कुछ था नहीं। खाना खा लिया मैंने चम्मच से। तो इस तरह के ये फेक नेल्स बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी और कलर है और ज़्यादा वैरायटी है, मुझे तो बहुत अच्छे लगे। इस बार मैंने बहुत सारे मंगवाए हैं तो बारी बारी पहनती रहूँगी। इस पर वैसे ग्रीन कलर आ सकता था, लेकिन मैंने यही पहना क्योंकि वो मैंने पहन रखा था और मेरे को नया ट्राई करना था, तो मैंने ये पहन लिए। कैसे दिख रहे बताना। तो ये मैंने बैरोमटे कॉस्मेटिक इंस्टाग्राम का पेज था, वहाँ से लिया था, और यूट्यूब पे उनका चैनल भी है माई कर, माई बैरोमटे, तो वहाँ से लिए थे। और इसमें अगर छोटे मंगाएंगे वो तो बिल्कुल 99 में ही आ जाएंगे, जो मैंने पहले पहन रखे थे वो। और इनकी रेट थोड़ी ज़्यादा है, उससे थोड़ी ज़्यादा, बाकी रेट ज़्यादा नहीं है क्योंकि इतनी ज़्यादा फैंसी है, ओ my God. ये हमारी बच्ची ट्यूशन से आ गई है, बिस्किट और ब्रेड खा रही है, मेरे को बोला भी नहीं है। बच्चा गया हुआ ट्यूशन। और ये मैं इस मेले से 100 रुपये का हार लाई हूँ और साथ में एक इयरिंग्स है छोटी छोटी एक एक नग वाली, और ऐसी लाइट कलर की लिपस्टिक लगाई है। ये वाले झुमके कुछ ज़्यादा हो गए तो पता नहीं, हो गया तो हो गया, लेकिन बाल बांधे हुए थे, बाल मैं खुले नहीं रख सकती इसको, क्या बता। अभी मैं इनको रिमूव कर रही हूँ क्योंकि मुझे ना बहुत सारी वीडियो क्रिएटिविटी करनी है और हम जाने वाले हैं कहीं लंबे टूर पे। तो गाइस हम मायके जा रहे हैं, मम्मी को आगे भेज दिया था, हम अभी जा रहे हैं। ये हमारी divya पटक रही है, उठा रही है, पटक रही है, उस थैली में जगह नहीं है, हाँ उसमें डाल दे। और दे दो, आजा बेटा हम बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हैं।
जल्दी चलो।
मम्मी तो एक घंटा पहले ही चली गई थी, मतलब जिस दिन बस चढ़ने गई उस दिन।
टाइम देखो,
ये कैमरे को क्या हुआ, अब ठीक है।
टाइम
टाइम फोर टेन और फोर टेन हो
दीदी मेरे चप्पल डाल दो, चप्पल डाल दो दीदी।
हाँ वहाँ किसी के भी पहन लेना,
किसी के मतलब चोरी कर ले।
मारेंगे नहीं क्या, चप्पल डाले जा रहे। मेरे चप्पल कहाँ रखे दिए तूने? मेरे कहाँ रखे सैंडल?
पड़े।
सैंडल
अरे
आती है तो जाती है।
मम्मी मम्मी
तो
ये करना है दो आधा किलो।
आधे किलो ये कर दो, आधा किलो वो कर दो।
ये रेड वाली।
तो बस का टाइम हो ही रखा था, हम चार बजकर दस मिनट पे निकले थे और साढ़े चार बस निकलती। और यहाँ पर हमने मिठाइयाँ मिठाइयाँ ली और लेने के बाद आ, पैसे देखे तो वो ठेठ बैग के नीचे रखे हुए थे, वो निकाले। उसके बाद बच्चों ने बोला अब हमें चॉकलेट लेनी है, तो उसमें थोड़ा टाइम लग गया।
और फिर ऐसे करते करते हम पहुँचे तब तक पूरे साढ़े चार हो चुके थे। वहाँ जाके देखा तो कि बस तो अब भी निकली है। फिर हमने वहाँ से टैक्सी ली और बच्चों को थोड़ी मैंने डांटा, काफ़ी डांट दिया था। वैसे सही बताऊँ, अपनी गलती ज़्यादा होती है, बच्चों की थोड़ी सी होती है, तो फिर हम वो जो है ना अपना फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे निकालते हैं। और अभी आप देख सकते हैं मेरे और बच्चों की शक्ल, मेरे बच <laughs> मेरे फेस पे पूरा गुस्सा है और बच्चों को गुस्सा मैंने बच्चों पे उतार दिया है, इसलिए ये बैठे हैं चुपचाप पास में। इनको पता है एक बार भी बोले तो यहाँ फिर अब गड़बड़ होने वाली। फिर बस तो हमें रास्ते में नहीं मिली और चौहटन चौराहे गए ना तो वहाँ पर भी नहीं मिली। और इन भाई साहब को टेम्पो वाले को पता था कि बस बहुत आगे रुकती है, तो टेम्पो वाले ने बोला एक किलोमीटर बस आगे रुकती है, तो फिर मतलब भाड़ा भी बढ़ा दिया। तो चौहटन चौराहे के हो रखे थे अस्सी रुपये फिक्स कर रखे थे, आगे के फिर मिला के सौ रुपये दिए। वैसे उन्होंने बस पकड़वा दी तो फिर मतलब आनाकानी करना बनता भी नहीं है। और बस में इतनी भीड़ थी कि बस हम दरवाजे पे लटक कर चौहटन पहुँचे थे। और चौहटन जाने के बाद बस काफ़ी खाली हो गई थी, कुछ सीटें भी खाली हो गई थी। तो इस तरह मतलब चौहटन तक का रास्ता तो खड़े खड़े तो नहीं निकाला था, लेकिन फिर भी एक बार तो ऐसा लगा जैसे हम अंदर आ ही नहीं पाएंगे। और बिल्कुल हमारे पैर अंदर रखते ही बस रवाना हो गई थी। तो आफ्टर ऑल हम पहुंच गए रात को आठ बजे हमारी बस पहुंची। हम Mayka आ चुके हैं और चित्रू का कपूर का <laughs> कप्पू का झड़ोला है इसलिए आए हैं, मतलब उसके राती जोगा भी होता है और रात भर देवता के गीत गाए जाते हैं। सुबह उनके बच्चे का मुंडन होता है देवता के थान पर, इस तरह का मतलब बाल काटते हैं, मुंडन कोई ज़रूरी नहीं होता है। और हुआ क्या था, यहाँ आने के बाद बड़ा इंसिडेंट हो गया था कि ये देखो हमारे इतने मेहमान आ रखे थे और खाना बन रहा था, साइड में हमारे देवता के एक खींच बनता है, उसको क्या कहते हैं, लड़क सा बोलते हैं, वो बनाया। और सब्जियां भी बना दी थी, रोटियां भी बनाती थी, बस धोख लगानी बाकी थी देवता को। और फिर जो है राती जोगा देते, मेहंदी लगाते, सब करते। और सुबह जो है वो देवता को बालक के बाल चढ़ाए जाते हैं, जो बच्चे के जन्म से बाल होते हैं ना, उनमें से कुछ बाल चढ़ाए जाते हैं, कोई तो पूरे कटा देते हैं, कोई थोड़े से चढ़ाते हैं, इस तरह का। मतलब हिंदू धर्म के अनुसार बोला जाए तो जो मनुष्य के सोलह संस्कार होते हैं उसमें से ये आठवां संस्कार है जिसका नाम है चूड़ाकर्म, यानी कि मुंडन संस्कार। तो ये हमारे कुछ इस तरह का होता है। तो इस इस तरह है ना, मम्मी ने दिन को ही सबको बोल दिया था कि थोड़ा जल्दी से आना क्योंकि ठंड पता नहीं कितनी ज़्यादा होगी। और अभी है ना पिछले छब्बीस जनवरी पे और इसके आगे पीछे इतनी ज़्यादा ठंड थी कि मतलब इंसान पूरे दिन ठिठुरता रहता था, इतनी ठंड और ठंडी हवा चल रही थी। तो जल्दी आने को बोला तो सब जल्दी भी आ गए, काम भी सारा जल्दी जल्दी कर लिया। बस एक धोख लगानी बाकी थी देवता को, मतलब कि जो धूप चढ़ा के धूप दीप करके देवता को धोख लगाते हैं, दूध चढ़ाते हैं और वही जो तो वो करना बाकी था, बस तैयार करके बैठे थे और तब तक
ए तेजस एक चीज दिखाऊं?
ये चीज नहीं है, बच्चा है।
कोई खबर आ गई। और ये देखिए सब इस तरह बैठे थे, सारे कप्पू को मैं खिला रही थी और तेजस और divya ये फिक्र कर रहे थे कि कप्पू के बाल काट दिए फिर ये कैसा दिख दिखेगा, आज हम इसके अच्छे से बाल देख लेते हैं, इससे बातें कर लेते हैं, ऐसी बातें कर रहे थे।
ये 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 हाथ लाने में एक मिनट यहाँ रखो। आजा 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 आजा। अरे यार।
और बाकी वाले जो है सारे के सारे उधर बातें कर रहे थे। तभी तक हमारे कोई बुज़ुर्ग गुजर गए थे, तो वो बुज़ुर्ग गुजर गए तो फिर सारा कैंसिल कर दिया। और <laughs> मतलब यूँ बोलिए कि फिर बस सारे मिल, सबका मिलना हो गया, आए बस, पर काम कुछ नहीं हुआ, इतनी सी बात बीच में रुक गई। और ये हम सब सुबह हैं, आ, हम सब क्या मतलब रात वाली तो सारी जो महिलाएं आई हुई थी वो सब चली गई, मेहमान जो भी थे वो काफ़ी देर फिर चले गए थे बाद में। और ये हम सुबह बैठे हैं यहाँ पर, कप्पू और मैं बातें कर रहे हैं, बाकी चाय बन रही है और एक दो जनी बैठी हैं जो दूर से आई थी ना, मेरी बुआएं वगैरह, वो बैठी है मम्मी के पास बैठी बातें कर रही है, भाभी बैठी है आगे, रोटी वगैरह सब्जियां वगैरह सब बन रही है और हम इधर बैठे बैठे divya, तेजस, कप्पू और हम सब बातें कर रहे हैं। तो ये ऐसा कुछ हुआ था, बुजुर्ग गुजर गए।
नहीं।
केस केस तो भाई के तो मारे एक बेटो बेटे छोड़ के आओ ले लो सुन के तो पावने जाओ नहीं तो रोक रोक ना केस केस माथे पड़े चले तो थारो सोरो जो बेटो के थार केस करावण पड़े तो थारो करनो पड़े जान नहीं दे तो के थे बेसी जो नहीं इयो इयो ठाउड़ पड़े।
क्या क्या करना, ऐसे करूं, ऐसे करूं,
एवे कागरी भरा तले
जिते कहो के
कैसे करूं?
काई जाए
कागजिया भड़ाई टाल के भण जाओ को जो
करियो करियो थोड़ा डराना बे भरा करनी।
अब्बा
बुआ ऐसे बोला, बुआ।
अरे सुन पड़ती नंदो ते नंदो।
और मेरे बाल, बाल छोड़, बाल बोल बुआ,
नानी अभी पता है इस कप्पू ने क्या कहा? अब्बा।
बाल छोड़, बाल छोड़, बाल छोड़, बाल छोड़, बाल बोल बुआ,
किताबों डिब्बी वो किधर ठोकर थोड़ू दे दिया ले उठ डाल को दे। दिया ले उठ डाली को दे टीचर।
इसके अंदर आ तो रही है किसी की शक्ल।
बुआ।
बाल बाल बाल,
भाई मन तो मैं मैं किया कौन बाप
ये टांग नीचे कर।
ये देखो बाल।
मन तो किया कौन भाई और
आई मेरे बाल तोड़ दी, इतनी है मेरे पास बाल। तो ये तो था नेक्स्ट डे, दूसरे दिन शाम को कहीं जाकर, और बैकग्राउंड में मेरी मम्मी और कुछ बुआएं, बुआएं थी, पता नहीं कहाँ की क्या बातें कर रही थी, आपको कुछ समझ आया कि नहीं आया पता नहीं। और यहाँ पर कप्पू जो है अभी नींद से उठा था ना, इसलिए इतना अच्छे से बातें कर रहा है और हंस रहा है। वैसे मैं भी अभी शाम तक नहाई भी नहीं हूँ, कंठी आपने देखी होगी गले में थोड़ी टेढ़ी सर की हुई है और वही कपड़े पहन के बैठी हूँ। तो ये शाम को था। पीता है इतना बड़ा बच्चा है, अब कटोरी मांगू नहीं देगा। कटोरी दे दे मेरे को, कटोरी दे दे मेरे को, कटोरी दे। ओके ओके नहीं लेनी मेरे को, इसको पीन दो चाय।
ये कैसे चाय पी रहा है?
ऐसे पियो, ऐसे, ऐसे सामने से पी, पी मेरे लेनी नहीं, मेरे को नहीं चाहिए, मेरे को नहीं चाहिए।
ते कहते उनके
हाँ पी ले, पी, चाय पी, चाय पी, चाय पी।
क्या है पीना? पी।
भूख लगी नहीं।
ना हाँ।
कहीं नहीं कहीं तो
तो बैकग्राउंड की बातें तो वैसे कि वैसे चल रही है पूरे video तक, तो मैंने कुछ जगह साइलेंट की है। वैसे तो मेरे सुनने पर भी मुझे कुछ समझ नहीं आई है और यहाँ पर भी मैं बातों पे ध्यान नहीं दे रही थी। हम तो इधर अपना <laughs> अलग ही प्रोग्राम जमाए बैठे थे, मैं, divya, तेजस और कप्पू के साथ। तो इस तरह कुछ है ना, ये फर्स्ट डे गया है तो नेक्स्ट video आपके लिए आ जाएगा। और हमने भी सोचा जब हम आ ही गए हैं तो अब हाथों हाथ वापस जाए ऐसा भी कुछ नहीं है, क्योंकि सैटरडे को छुट्टी थी और संडे आ गया बीच में, और मैंने सोचा मंडे को एक और छुट्टी ले लेंगे और इस तरह जो है मंडे को ही वापस जाएंगे शाम के टाइम आराम से। एक बार तो हम र-, अ, मतलब वापस जाने को रेडी भी हो गए थे, लेकिन फिर बच्चों ने बोला कि आज ही वापस जा रहे हो, बस इतना जल्दी, ये मतलब काफ़ी कुछ कहा। तो फिर मैंने कहा ठीक है, और फिर रुक गए हम लोग, नहीं गए हैं। और अब देखते हैं कल जाते हैं कि नहीं जाते हैं। और ये है इसका कप्पू का दूध पीने का स्टाइल। ये गाय का दूध सीधा जो है थन से निकाल के लाते हैं और जो गुनगुना सा होता है वैसे ही पी लेता है, ना कोई गर्म करना, ना कोई इसमें शक्कर डालना, कुछ भी नहीं। लेकिन कभी जब इसको नहीं भाता है तो ये ऐसे नखरे करता है, पूरा निकाल देता है। ये देखो इस तरह, और कपड़े पूरे गंदे कर लेता है और चड्डी थोड़ी कम ही पहनता है, लेकिन अभी दिखा कुछ भी नहीं है तो फिर चलता है। और फिर ये बन रहा है शाम का खाना। ये भाभी हैं, सामने मम्मी बैठी है, एक दो और आ गई थी जो हमारी कोई बहन है या और या फिर कोई बुआएं वगैरह थी वो आ गई है। और कप्पू तो यहाँ भी रोटी खा रहा है, इसने रात शाम को भी यही स्वेटर पहन रखा है। वैसे इन दो दिनों में कल और आज सर्दी बिल्कुल नहीं है। और divya के कप्पू के पूरे दिन ये झगड़ा चलता रहता है। और इसको है ना रोटियां बड़ी भाती है, मुंह से चबा के थूक देता है। कोई भी चीज़ दे दो, टमाटर दे दो, कोई भी सब्जी दे दो, रोटी दे दो, पूरा उठा के उसको चबाता जाएगा, चबा चबा के फेंक देगा। बस कुछ न कुछ चाहिए इसको। अब देखो इस तरह रोटियां खा रहा है ये बच्चा, इसको क्या ही बोलूँ। मतलब शाम का खाना हमने थोड़ा जल्दी बना दिया, ये रात को नहीं है, जल्दी बना दिया था तो उस टाइम का ये प्रोग्राम चल रहा है हमारा। और उधर मैं तेजू को नहलाने के लिए लेकर गई थी, मैं वो काम कर रही हूँ उस साइड। और ये video भी बीच में आके मैंने रिकॉर्ड किया, कोई और कैसे कर सकता है, क्योंकि divya तो यहाँ बैठी है। तो मैं मतलब याद करके बता रही हूँ कि ये video कौन रिकॉर्ड कर रहा था, तो फिर मुझे याद आया मैं ही कर रही थी। और यहाँ पर ये बिछोना वगैरह जो किया है ना, ये फिर दोपहर को जब दोबारा किया था, क्योंकि, अ, यहाँ कुछ आए हुए थे वो मेहमान, फिर वापस आ गए। और फिर ये है नेक्स्ट डे मॉर्निंग, और कप्पू सुबह सुबह धूप थोड़ी थोड़ी सेक रहा है, चश्मे और अपने खिलौनों के साथ खेल रहा है। ये कप्पू के कुछ खिलौने हैं, कुछ खिलौने हैं, बाकी तो और बहुत सारे हैं वो पता नहीं कहाँ रखे हैं। तो ये तो कोई पुराने अंदर से तेजस ने निकाले हैं, जिसका अंदर का सामान तो ठीक है, ऊपर थोड़ी डस्ट वस्ट लगी हुई है। एक तो घर है और बाकी डॉक्टर का सामान वगैरह, तो ये डॉक्टर बन रहा है। और divya की गोदी में सो रही है divya की बहन, यानी कि, अ, भतीजी मेरी, तो वो तो नींद में सो रही है सुबह सुबह। और ये वाला कर रहा है बदमाशियाँ यहाँ पर। और नहाने का इसको बड़ा ही शौक है, दो तीन बार ये है ना यहाँ पानी देख के रोने लग गया कि नहला दो बस हमें तो, मुझे तो जल्दी से। और इसको, आ, पोटी धोने के लिए ले जाते हैं ना रात को, आधी रात को, तो भी वो वहाँ पर भी जिद करके खड़ा रह जाता है कि मुझे इस पानी के अंदर बिठा दो, मैं तो नहाऊंगा इस टाइम भी। तो ये था आज का अपना vlog. video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट vlog अपना आएगा यहीं से, क्योंकि अब जब आ ही गए हैं तो आराम से जाएंगे। बाय बाय।